दोस्तों, हमारे YouTube channel study tips पर आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, इस कोविड महामारी के बीच जो RRB, NTPC और group d EXAM को लेकर बहुत सारे कंफ्यूजन चल रहे थे कि EXAM कब होगा, OFFICIAL NOTICE कब जारी होगा, तो दोस्तों इंतजार की घड़ियां हुई समाप्त और बहुत ही बड़ी अपडेट आरआरबी चंडीगढ़ के जोन से निकल कर आ रही है, जो कि मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। और इस NOTICE में क्या कहा गया है, इस NOTICE में क्या कुछ नया निकल कर आया है, चलिए देखते हैं। तो RRB NTPC 7th phase का EXAM कब तक होगा, RRC group D वाला EXAM कब होगा और जो आरआरबी सीबीटी 2 होगा वो होगा कब तक होगा, ये सारे कुछ हम इस, इस NOTICE में बात करने वाले हैं। दोस्तों देखिए, ये जो NOTICE है ये आरआरबी चंडीगढ़ में अभी आरआरबी चंडीगढ़ वाले, अ, वेबसाइट पर इसे अभी ये डाला गया है और धीरे-धीरे क्या करके इसे सारे वेबसाइट्स पर डाल दिया जाएगा। तो इसमें क्या है NOTICE में, ये देखते हैं कि RRB have notified 3 centralised employment notice notifications, मतलब कि आरआरबी ने 3 सेंट्रलाइज्ड नोटिफिकेशंस जारी किया था, जिसमें कि नंबर 1 2019 वाला, नंबर 3 2019 वाला और आरआरसी 1 2019 वाला, यानी कि NTPC मिनिस्ट्रियल वाला, आइसोलेटेड कैटेगरी वाला और ये जो group d वाला है, इसके लिए बहुत सारे कैटेगरीज में बहुत सारे पोस्ट के लिए सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तो क्या हो रहा था कि, कि ये the recruitment process, process the commenced from December 2020, 28 दिसंबर से इसका EXAM शुरू हुआ था दोस्तों, ये RRB NTPC का, और 15 दिसंबर से 15 दिसंबर से मिनिस्ट्रियल वाला EXAM शुरू हुआ था। लेकिन कोविड महामारी के कारण, कोविड नाइनटीन के कारण बहुत सारे स्टेट्स में जो कोविड नाइनटीन के कारण लॉकडाउन लगा दिए गए थे, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस शुरू हो गए थे। तो क्या हुआ था कि ये जो फेजेज में लिया गया था EXAM, फिर फर्स्ट फेज, सिक्स फेज तक हुआ था EXAM, सिक्स फेज तक EXAM हुआ था। उसके बाद देखा गया कि बहुत सारे स्टेट्स में ये कोविड महामारी बहुत, उनके, उसके बहुत सारे वेरिएंट्स निकल रहे थे, बहुत सारे ये, अ, बहुत तेजी से कोविड महामारी फैल रहा था। लेकिन अभी कुछ ही दिनों से देखा जा रहा है कि, कि कोविड नाइन्टीन के केस में महामारी वाला जो केसेस है उसमें कुछ गिरावट देखने को मिली है। तो आरआरबी के जोन से ये NOTICE निकल कर आई है कि इस, इस रिगार्डिंग जो सेवेंथ फेज के रिगार्डिंग जो फर्दर शेड्यूल है एग्जामिनेशन का, वो आप लोगों के सामने बहुत ही जल्द लाया जाएगा। जैसे ही बहुत सारे जो स्टेट गवर्नमेंट है जो कि धीरे-धीरे करके अनलॉकिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाए, अगर वहां पर क्या होगा रेस्ट्रिक्शंस थोड़ा सा आसान कर दिया जाए, थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन कम कर दिया जाए, तो आप लोगों के लिए एग्जामिनेशन का NOTICE जल्द ही मिलने वाला है, जो कि आज का NOTICE है। ये 31/5/2021 आज का NOTICE है और चेयरमैन रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा ये NOTICE जारी किया गया है, जो कि OFFICIAL नोटिफिकेशन है दोस्तों। तो क्या करना है कि आप लोगों को एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग कोई भी कंफ्यूजन नहीं रखना है। एग्जामिनेशन होगा, जैसे ही कोविड महामारी का कुछ भी थोड़ा सा ये रेस्ट्रिक्शंस स्टेट्स गवर्नमेंट के द्वारा कम किया जाता है तो एग्जामिनेशन के लिए NOTICE आप लोगों के लिए जल्द ही आएगी। तो आप लोगों को अपनी पढ़ाई जारी रखनी है और अपने पढ़ाई में कोई भी चूक नहीं करनी है, क्योंकि जो गवर्नमेंट जॉब का है, जो गवर्नमेंट जॉब का अभी हाल है तो वो सब कोई जानता है कि ये जो नोटिफिकेशन, ये जो वैकेंसी आई है दोस्तों, इसके बाद का क्या हाल होने वाला है वो सब कोई जानता है। तो इस नोटिफिकेशन, इस वैकेंसी को ले, इस वैकेंसी को लेकर आपको अपनी पढ़ाई जारी रखनी है। क्या करना है कि इस पढ़ाई को अपना रोकना नहीं है। हमारे चैनल स्टडी टिप्स पर आप लोगों के लिए RRB, RRB NTPC CBT 2 के लिए, NTPC CBT 2 के लिए सारे कोर्सेज लाए जाएंगे, जिसमें कि आपको क्रैश कोर्स कराया जाएगा दोस्तों, जिसमें 120 मार्क्स का जो EXAM होगा, इसके सारे इसके सारे मार्क्स के, इसके 120 मार्क्स के यहाँ पर प्रिपरेशन कराए जाएंगे, जिसमें कि 50 मार्क्स वाला, 50 मार्क्स वाला जीके जीएस वाला जो पोर्शन है और करंट अफेयर्स वाला, वो अभी जो हमारे चैनल पर वो अभी चल रहा है दोस्तों। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, एमसीक्यू फॉर्मेट में, एमसीक्यू फॉर्मेट में आप लोगों के लिए ये 50 में 50 मार्क्स के लिए, 50 में 50 मार्क्स के लिए एमसीक्यू फॉर्मेट में आप लोगों के लिए 10,000 से ज्यादा एमसीक्यू लेकर आएंगे, जो कि बहुत ही यूजफुल होगा दोस्तों। और फिर उसके बाद जो रीजनिंग वाला सेक्शन होगा और मैथ्स वाला, क्योंकि अब, अब क्या है, कुछ नया पढ़ना नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, जो सेट्स है, वो लेकर आएंगे आप लोगों के लिए। डिफरेंट डिफरेंट सेट्स है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है और कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जैसे कि आर एस अग्रवाल और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है उसको यहां पर कराया जाएगा, जिससे कि आपकी, आपके सफलता को सुनिश्चित किया जा सके। तो दोस्तों देर नहीं करते हुए अपनी पढ़ाई को फिर से जारी करना है। आरआरबी ने NOTICE दे दिया है कि जैसे ही नोट कुछ स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जैसे ही छूट मिलती है, थोड़ा सा पेंडेमिक को लेकर थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन में छूट मिलती है, आपको, आप लोगों के लिए एग्जामिनेशन की NOTICE जल्दी जारी की जाएगी। जैसा कि देखा जा रहा है कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स है तो उसके द्वारा जो अलग-अलग स्टेट्स में अभी भी लॉकडाउन की प्रक्रिया जारी है, तो बहुत सारे स्टेट्स लॉकडाउन 8 जून तो कोई 10 जून तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया है। लेकिन ऐसा देखा जा रहा है कि हो सकता है कि लास्ट जून तक, लास्ट जून तक बहुत सारे स्टेट्स में अनलॉकिंग स्टार्ट हो जाएगा, बहुत चीज को अनलॉक किया जाएगा, क्योंकि इस तरह से लॉकडाउन तो चल नहीं सकता है देश, तो इस कारण से अनलॉकिंग की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी, थोड़े रेस्ट्रिक्शंस में छूट मिल जाएगी, तो आरआरबी के द्वारा आपके लिए ये एग्जामिनेशन का NOTICE दे दिया जाएगा। तो NTPC CBT 2 का मानकर चलिए कि सिक्स, सिक्स, ये CBT 2 तो स्टार्ट होगा कब इसका कोई पता नहीं, लेकिन सेवेंथ फेज वाला EXAM, सेवेंथ फेज वाला EXAM जून के बाद स्टार्ट हो सकता है, फिर group d होगा, तब जाकर ये क्या बोलते हैं कि, कि NTPC CBT 2 होगा। लेकिन दोस्तों अगर जैसे ही कोविड महामारी को लेकर कुछ छूट मिलती है तो रेलवे ने NOTICE दिया है कि हमारा जो नोटिफिकेशन, जो फर्दर नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए आएगा और हमारी जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों अब प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने वाली है क्योंकि अब केसेस कम देखने को मिल रहे हैं। तो अपनी पढ़ाई जारी रखिए, हमारे study channel study tips YouTube channel पर बने रहें, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। डेली करंट अफेयर्स यहां पर कराया जा रहा है, आप लोगों के लिए प्रतियोगिता दर्पण भी लेकर आया जाएगा और डिफरेंट डिफरेंट रीजनिंग और ये मैथ्स के सारे क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे जिसके जिससे कि आपको 120 मार्क्स के एग्जाम की तैयारी हो सके। और group d के लिए भी हमारे चैनल पर हमारे चैनल पर कोर्स लॉन्च होगा दोस्तों, तो हमारे चैनल के साथ बने रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबा दें दोस्तों। तो तब तक के लिए अलविदा। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आती है तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा, लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और हमारे चैनल पर जो प्रिपरेशन कराया जाएगा जा, जा, जा रहा है उसका आप लाभ उठा सकें। दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद और मिलते हैं अगले किसी नोटिफिकेशन के साथ। और आप हमारे चैनल के साथ बने रहेंगे तो आपको ऐसे ही जानकारी मिलेंगी और नोटिफिकेशन के साथ ही साथ यहाँ पर प्रिपरेशन कराया जा रहा है, आप हमारे चैनल के साथ।